नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं EaseMyCarSearch और मैं हूं आपका दोस्त Sunil. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hyundai Santro और टाटा टिआगो के कंपैरिजन के बारे में। जी हां, Hyundai Santro और टाटा टिआगो सेम सेगमेंट को बिलोंग करती हैं, इनकी प्राइसिंग भी लगभग सेम ही है और इनमें आने वाले फीचर्स भी लगभग सेम ही हो जाते हैं और दोनों ही एंट्री लेवल हैचबैक सेगमेंट में काफ़ी हद तक एक दूसरे के साथ कम्पीट करने वाली हैं। जहां पे टाटा टिआगो इस सेगमेंट में बहुत ही अच्छा कर रही है, अब Hyundai Santro आने के बाद टाटा टिआगो पे क्या असर होने वाला है और ये दोनों कारें एक दूसरे के आमने सामने कैसे बैठती हैं, इसी बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। इसमें मैं बहुत डिटेल में जाके बात नहीं करने वाला हूं। अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके नीचे बता सकते हैं, मैं एक डिटेल कंपैरिजन वीडियो भी बना दूंगा। लेकिन यहाँ पे आपको मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जहाँ पे आप डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सी कार आपके लिए बेहतर रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि दोनों ही कार्स का लुक कैसा है। तो दोनों ही कार अपनी अपनी जगह पे काफ़ी अच्छी दिखती हैं और दोनों ही कार्स का लुक के मामले में आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी कार आपको ज़्यादा बेहतर लगती है, क्योंकि लुक मुझे सैंट्रो पसंद आ सकती है, मुझे टियागो पसंद आ सकती है, आपको कुछ और पसंद आ सकती है। तो लुक आप खुद डिसाइड कीजिए। जहां तक अब मैं कह सकता हूं दोनों ही कार्स का लुक काफ़ी अच्छा है। टियागो एक काफ़ी अच्छे बोल्ड और स्मार्ट लुक के साथ आती है, वहीं पे सैंट्रो जो है वो भी एक काफ़ी अच्छे और हुंडई के ग्रैंड आई टेन से मिलते जुलते लुक के साथ आती है। तो वहाँ पे भी आपको एक अच्छा एक्सटीरियर लुक देखने को मिल जाता है। तो दोनों ही कार्स का जो एक्सटीरियर लुक है वो काफ़ी अच्छा है। अब हम बात कर लेते हैं दोनों के इंजन की। तो दोनों में ही काफ़ी अच्छे इंजन लगाए गए हैं। जहां पे टियागो में 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन है, वहीं पे सैंट्रो में आपको 1.1 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है जो 4 सिलेंडर वाला है। और यहीं पे 4 सिलेंडर इंजन होने के कारण Hyundai Santro जो है वो टियागो पे थोड़ी सी भारी पड़ती नजर आ रही है, क्योंकि इसका जो इंजन नॉइज है वो अब केबिन में बहुत ही कम सुनाई देता है या लगभग ना के बराबर है। वहीं पे टियागो में आपको इंजन नॉइज केबिन के अंदर काफ़ी हद तक एविडेंट होता है, आपको सुनने को मिल जाता है। तो अगर आपको एक शांत केबिन चाहिए या शांत कार चाहिए जो चलाते वक्त आपको ज़्यादा नॉइज ना आए केबिन के अंदर, तो आप सैंट्रो की तरफ जा सकते हैं। इसके साथ ही सैंट्रो का इंजन जो है वो काफ़ी अच्छा इनिशियल पिकअप देता है टियागो के इंजन की तुलना में। तो यहाँ पे भी इनिशियल पिकअप और ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखा जाए तो सैंट्रो जो है वो काफ़ी अच्छे इंजन के साथ आती है टियागो की तुलना में। लेकिन टियागो का इंजन भी बेहतर है, काफ़ी अच्छा है, लेकिन सैंट्रो थोड़ी सी ज़रूर एज रखती है टियागो के इंजन के ऊपर। अब हम बात कर लेते हैं दोनों के इंटीरियर के बारे में। तो इंटीरियर की जो बात कर लेते हैं तो इंटीरियर की जहाँ तक हम बात करेंगे तो इंटीरियर में भी दोनों ही कार्स लगभग 19-20 का ही फर्क है। जहाँ पे Hyundai Santro जो है, Hyundai Santro 2018 वो ग्रैंड आई टेन से काफ़ी मिलती जुलती एक्सटीरियर में भी और इंटीरियर में भी। तो यहाँ पे आपको इंटीरियर में काफ़ी एक आ, अच्छा लुक देखने को मिलता है। इसकी प्लास्टिक क्वालिटी भी थोड़ी अच्छी है टाटा टियागो की तुलना में। तो यहाँ पे आपको इंटीरियर में थोड़ी अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी, थोड़ा अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे टाटा टियागो की तुलना में। वहीं पे अगर हम बात करें इंटीरियर स्पेस की तो Hyundai Santro थोड़ी सी ऊंची कार है, तो वहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छा हेडरूम मिल जाता है और साथ ही साथ आपको Hyundai Santro 2018 में अच्छा खासा लेग रूम भी मिल जाता है। और ये लेग रूम टाटा टियागो में आने वाले लेग रूम और हेडरूम से थोड़ा बेहतर जरूर है। तो अगर आपको एक बेहतर लेग रूम और हेडरूम वाली और बेहतर बेटर स्पेसियस कार चाहिए तो आप Hyundai Santro 2018 थोड़ा सा एज रखती है टाटा टियागो के ऊपर। लेकिन टाटा टियागो का इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है, उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी बनाई गई है। तो आप दोनों ही कार्स में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, उन्नीस बीस का फ़र्क है, लेकिन मेरे हिसाब से सेंट्रो थोड़ी बेटर है इंटीरियर के मामले में भी। अब हम बात कर लेते हैं दोनों के सेफ्टी फीचर्स की। तो सेफ्टी फीचर्स में जहाँ पे Hyundai Santro 2018 आती है एबीएस और ड्राइवर साइड एयरबैग के साथ एज स्टैंडर्ड, यानी कि Hyundai Santro के हर एक वेरिएंट में आपको एबीएस और ड्राइवर साइड एयरबैग मिल जाते हैं स्टैंडर्ड। वहीं पे टाटा टियागो में आपको ये सेफ्टी फीचर्स हर एक वेरिएंट में नहीं मिल पाते हैं, जो कि एक ड्रॉबैक है टाटा टियागो के लिए। तो यहाँ पे भी सेफ्टी के मामले में सेंट्रो थोड़ी बेटर है एबीएस और एयरबैग होने के कारण टाटा टियागो से। साथ ही साथ अगर हम बात करें दोनों के परफॉर्मेंस की, तो अगर हम बात करें माइलेज की, जो जिसको हम इंडियंस काफ़ी तवज्जो देते हैं, तो वहाँ पे सेंट्रो जो है वो टाटा टियागो से काफ़ी पिछड़ जाती है, क्योंकि टाटा टियागो आपको काफ़ी बेहतर माइलेज देगी Hyundai Santro 2018 की तुलना में। तो अगर आपको अच्छा माइलेज चाहिए तो आप टाटा टियागो की तरफ जा सकते हैं, अदरवाइज आप सेंट्रो की तरफ भी जा सकते हैं, सेंट्रो को भी देख सकते हैं। अगर हम बात करें दोनों के एक्सटीरियर बिल्ड क्वालिटी की, तो एक्सटीरियर बिल्ड क्वालिटी के मामले में टाटा टियागो का जो एक्सटीरियर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी अच्छे स्ट्रॉन्ग मटेरियल से बनाया गया है। सेंट्रो का भी एक्सटीरियर काफ़ी अच्छा है, लेकिन टियागो का एक्सटीरियर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन एबीएस और एयरबैग होने के कारण सेंट्रो लोअर वेरिएंट में टियागो से ज़्यादा सेफर कार बन जाती है। अगर हम बात करें दोनों ही कार्स के प्राइसिंग की, तो दोनों ही कार्स की प्राइसिंग लगभग लगभग सेम है, कुछ पंद्रह बीस हज़ार रुपए का हर एक वेरिएंट में अंतर पड़ जाता है। लेकिन वहाँ पे भी अगर आप देखें तो सेंट्रो में आपको ज़्यादा फीचर्स और ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं लोअर वेरिएंट से। तो इन सब को देखते हुए मेरे हिसाब से आप Hyundai Santro की तरफ जा सकते हैं अगर आप लोअर वेरिएंट लेना चाहते हैं, और टॉप वेरिएंट अगर आप लेना चाहते हैं तो आप दोनों में से कोई भी कार ले सकते हैं। वहाँ पे आपको सेफ्टी फीचर्स दोनों में ही मिल जाते हैं। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको इन दोनों कार्स में से कौन सी कार पसंद आती है। हमारे कंपैरिजन में Hyundai Santro Tata Tiago से थोड़ी ज़्यादा बेटर साबित हुई है। अगर आप इससे सहमत करते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए, अगर आप इससे एग्री नहीं करते हैं तो वो भी आप कमेंट करके बताइए कि आप क्यों एग्री नहीं करते हैं। और आप कोई भी कार लेने से पहले उसकी टेस्ट ड्राइव लीजिए, कई बार टेस्ट ड्राइव लीजिए और अपने पूरी फैमिली के साथ टेस्ट ड्राइव लीजिए, और जब आप पूरी तरह संतुष्ट हो जाएं तो ही आप किसी कार की तरफ आगे बढ़िए खरीदने के लिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और आपके पास अगर कुछ सवाल है तो आप जरूर कमेंट करके हमारे साथ पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। Bye bye, take care.